आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल एग्जाम अड्डा फाइव स्टडी पर। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती, जिसका डर था आखिरकार दोस्तों वही हुआ, हजारों छात्र एक झटके में बाहर। पूरी जानकारी के लिए आप लोग वीडियो अंत तक जरूर वॉच कीजिएगा। उससे पहले अभी तक आप लोगों ने अपना चैनल एग्जाम अड्डा फाइव स्टडी सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, आइकन बेल प्रेस कर लीजिए, ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए इसी प्रकार की रियल और ऑथेंटिक जानकारी के लिए। एक छोटी सी जानकारी आप सभी मित्रों के लिए, हमारे संस्थान के माध्यम से जो इस बार यूपी बीएड हो या डीएलएड में प्रवेश लेना चाहते हैं, एससी और एसटी का निःशुल्क एडमिशन लिया जा रहा है। जनरल और ओबीसी की बहुत ही न्यूनतम फीस रखी गई है। तो अगर आप लोग हमारे संस्थान में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इस मोबाइल नंबर पर आप लोग संपर्क कर सकते हैं। तिरसठ तिरानवे चौंतीस अस्सी पैंतालीस पर आप लोग व्हाट्सअप करके या कॉल करके आप पूरी डिटेल डिटेल ले सकते हैं। तो जल्दी कीजिए क्योंकि सीटें हैं सीमित। तो दोस्तों, जैसा आप सभी जानते हैं कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मामले को लेकर एक मामला आपका सुप्रीम कोर्ट में चल रहा था आंसर की प्रकरण को लेकर, तो जिसमें आज सुनवाई हुई है, उसमें हजारों छात्रों को मित्रों उसमें झटका लगा है और सरकार को रिलीफ मिली है। आज माननीय सर्वोच्च न्यायालय में उत्तर कुंजी पर कुल दो सुनवाई की डेट लगी थी। ये एक याचिका जो थी मित्रों ऋषभ मिश्रा की यू यू ललित की ललित के बेंच में सुनवाई थी, जिसमें तीन नंबर की मांग की गई थी, जिसको यू यू ललित सर ने खारिज कर दिया। अब इन लोगों की कहानी खत्म हो चुकी है और दूसरी याचिका <coughs> सॉरी दोस्तों, दूसरी याचिका जिसमें सरकार द्वारा इलाहाबाद डबल बेंच के आर्डर को चैलेंज किया गया था, उनके द्वारा सचिव महोदय को आर्डर फॉलो करने के लिए रेगुलर कंटेम्प्ट किया जा रहा था, जो जस्टिस जोसेफ की बेंच में सुनवाई लगी थी, जिसमें एक नंबर की मांग करने वाले 25 आठ 2021 के पहले के याचकी कवर्ड हैं। उसमें अभी परसों ही सरकार के ए ओ आर ने दो सप्ताह का समय मांगा है। सुनवाई में अनुपस्थित रहने के कारण इसलिए जस्टिस जोसेफ ने सरकार के ए ओ आर के एप्लीकेशन को देखते हुए 29 जुलाई को डेट लगा दी है। बाकी अभी इस पर कोई निर्णय भी नहीं आया है। तो ये मानी माननीय जो सुप्रीम कोर्ट है उसके अकॉर्डिंग एक मामला जो था तीन नंबर देने के लिए उसको यू यू ललित सर की जो बेंच थी उसको सरे से खारिज कर दिया। अब मामला पूरे तरीके से सरकार के फेवर में चला गया। दूसरा मामला जो मित्रों डबल बेंच में जो जजमेंट आया था एक नंबर कॉमन देने के लिए, एक नंबर जो पच्चीस आठ दो हज़ार इक्कीस के पहले जो याची थे उनको रिलीफ मिला था, एक नंबर दिया गया था। तो सरकार उसके विरोध में सुप्रीम कोर्ट में गई है कि एक नंबर हम नहीं देंगे, किसी भी तरीके से किसी को नौकरी हम नहीं देंगे उसके लिए।
तो उस पर डेट लगी है आप सभी के उनतीस जुलाई को। अब देखना यह है उनतीस जुलाई को क्या निर्णय आता है। आपके जो एक नंबर जिसमें हज़ारों छात्र बेनिफिट होने वाले थे और तीन नंबर में मित्रों लगभग दस हज़ार लोगों को फ़ायदा हो जाता। तो यू यू ललित सर की जो बेंच है सिरे से खारिज कर दिया। इससे मित्रों ये हुआ है, हज़ारों छात्रों को लगा है झटका। अब कैसे हज़ारों छात्र फिर बाहर होने की दहलीज पर लगे हुए हैं, आप लोगों को मित्रों उनतीस जुलाई का जो जजमेंट आएगा उसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये थी महत्वपूर्ण जानकारी। ऐसे ही जानकारी के साथ आप लोग चैनल के साथ निरंतर बने रहिए। इस वीडियो को आप लोग लाइक और शेयर कर दीजिए जितने भी आप लोगों के एजुकेशन ग्रुप हैं।